हेलो दोस्तों, आज की इस Video में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, आज की इस Video में हम आपको बताने वाले हैं कि आप अपने remini app पर जो ऐड है उसको कैसे बंद कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आप remini app पर अपना फ़ोटो एडिट करते हैं और फ़ोटो एडिट करते समय आपको काफ़ी सारा ऐड का सामना करना पड़ता है, तो इस ऐड को कैसे बंद कर सकते हो मैं आज की इस Video में आपको बताने वाला हूँ। तो दोस्तों, ऐड को कैसे बंद करोगे तो इस Video में आपको स्टेप बाय स्टेप लगातार मैं सारे स्टेप आपको बताने वाला हूं। तो चलते हैं सेटिंग्स पर अपना। तो फ़ोन के सेटिंग्स पर आ जाना है। तो फ़ोन के सेटिंग पर आने के बाद यहाँ आपको मोर कनेक्शन मिलेंगे। तो सिंपली इस पर क्लिक करके यहाँ पर आपको प्राइवेट डीएनएस मिल रहा है। तो सिंपली अगर यहाँ से आपका नहीं आता तो यहाँ आपको सर्च करना है, यहाँ आपको सर्च करना है डीएनएस। यहाँ आपको डीएनएस सर्च करना है, थोड़ा इसको स्क्रॉल कर लेना है। तो यहाँ डीएनएस सर्च करने के बाद यहाँ आपको नज़र आ रहा है, यहाँ आपका जो है प्राइवेट डीएनएस आ चुका है। जी हाँ दोस्तों, सिंपल इस पर क्लिक करना है। तो क्लिक करने के बाद यहाँ आपका जो है यहाँ डीएनएस प्राइवेट डीएनएस यहाँ आपका जो है देख सकते हैं नीले पट्टी पर। तो सिंपली इस पर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक कर दोगे, क्लिक करने के बाद यहाँ आपको private DNS provider host name पर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक कर दोगे तो सिंपली यहाँ जो है आपको लिख लेना है D N S dot ad guard dot com. तो सिंपली ये देख सकते हो, ये सारा आपको जो है यहाँ लिख लेना है। तो लिख लेने के बाद यहाँ आपको सेव कर लेना है। तो दोस्तों इसे सेव कर लेना है। करने के बाद यहाँ आपको remini को ओपन कर लेना है। मैं आपको लाइव प्रूफ दिखा देता हूँ। सिंपली इस पर remini app को ओपन करके यहाँ कोई भी ऐड नहीं आएगा, देख सकते हो। मैं आपको यहाँ लाइव दिखा देता हूँ। जैसे कि मेरा एक फ़ोटो है, इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ। करने के बाद इमेज को जो है यहाँ आपको अपलोड होने देना है थोड़ी देर के लिए। तो यहाँ देख सकते हो अपलोड हो रहा है इमेज। तो दोस्तों यहाँ देख सकते हो बिना ऐड का जो है मेरा remini app जो है यहाँ वर्क कर रहा है, देख सकते हो। तो दोस्तों ये सेटिंग जो है आई होप कि आपको अच्छा लगा होगा। तो अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर कीजिए और comment ज़रूर कीजिएगा ताकि हमें मोटिवेशन मिले। तो मिलते हैं नेक्स्ट Video पर।